क्रिकेट मैच में कोई हारेगा कोई जीतेगा, वैसे जीवन में भी हार जीत चलता रहता है। अब Maitree देख लो, पहली शादी से तो वो हार ही गई थी, लेकिन दूसरी शादी से पहले भी उसे हार का डर लगने लगा है। लेकिन हम तो कहते हैं कि ऐसा डर रखने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जो डर गया वो मर गया। इसलिए डरना कभी नहीं, वो भी हार का डर कभी नहीं होना चाहिए।
तो तुम्हें हल्दी लगेगी, नहीं मुझे सिंदूर। अब हम दोनों की शादी नहीं होगी। किस मिट्टी के बने हो तुम? इतना बड़ा धोखा देने के बाद भी ऐसे आंखें मिलाकर मुझसे बात कर रहे हो?
किया क्या है मैंने Maitree, बताओ तो सही मुझे।
और अगर मेरे मुंह से सुनकर तुम्हें तसल्ली होगी तो सुनो, तुम्हारी रगों में आधा खून तिवारी परिवार का दौड़ रहा है हर्ष पंडित। तुमने मुझसे कहा कि तुम मदन पंडित के बेटे हो, जबकि तुम्हारे पापा का नाम मदन तिवारी है। सोना ताई के पति है वो। तुम्हारी मम्मी कामना आंटी उनकी दूसरी बीवी है।
Maitree और हर्ष की हल्दी में आ गया सबसे बड़ा twist. अब Maitree की शादी एक बार हो चुकी है और जिससे हुई थी वो अब इस दुनिया में नहीं है। तिवारी परिवार ने Maitree के साथ क्या क्या नहीं किया और अब जब Maitree को ये पता चल गया है कि हर्ष के रगों में भी तिवारी परिवार का खून दौड़ रहा है, तो ऐसे में वो ये शादी नहीं करना चाहती है।
Maitree की लाइफ कभी सिंपल हो ही नहीं सकती। जितनी जल्दी जल्दी में शादी हो रही है और एक बार बोलते हैं ना, दूध का जला छाछ भी फूंक के पीता है। तिवारी खानदान से जुड़ना, वहाँ से निकलना ही Maitree के लिए इतना लंबा सफ़र हो चुका था। तो ये तो टेक्निकली बहुत बड़ा धोखा है जो Maitree को लग रहा है। It's very hurtful कि ऐसा कुछ हो रहा है, जबकि Maitree ने अपने पास्ट के बारे में सब कुछ बता दिया था हर्ष को। तो यही है और इसी वजह से वो फिर से एक गलत डिसीजन नहीं लेना चाहती।
जो सोना ताई थी उससे बहुत बेइज्जत होके वहाँ से निकली थी उस घर से, तो वो उस घर में वापस जाना नहीं चाहती है। और अब क्योंकि उसे पता चला है कि उसी तिवारी फैमिली का ही हर्ष भी एक बच्चा है, तो इसीलिए वो रिश्ता तोड़ना चाहती है।
वो हर्ष जो Maitree को खुद से भी ज्यादा प्यार करता है। हर्ष का परिवार जिसे Maitree पर पूरा विश्वास है, फिर ऐसे में Maitree को ये रिश्ता ठुकराना नहीं चाहिए था और खुद वो भी तो हर्ष को प्यार करती है। क्या फर्क पड़ता है कि हर्ष का रिश्ता तिवारी परिवार से है।
मेरे हिसाब से तो छुपाई है और मैं उसे बोलती भी हूँ कि तुम धोखा देने के बाद भी ऐसे मेरे सामने खड़े हो, मुझसे शादी करने की हिम्मत कर रहे हो। तो देखो अभी फ़िलहाल तो मैंने शादी तोड़ दी है, उसके बाद देखते हैं क्या होता है।
अब फिलहाल अभी के लिए जहां पर इतना ताम झाम किया गया था, इतने मेहनत से वो सजी सवरी थी, पता चला कि ये हल्दी होगी ही नहीं।
Maitree की हल्दी सेरेमनी हो रही है फाइनली, हर्ष के साथ सारे सेरेमनी शुरू हो चुके हैं। हमारी शादी 3 दिन में हो रही है, तो यस Maitree ऑल्सो दुल्हन के अवतार में फुल हल्दी के अटायर में रेडी हुई है। सो प्रिटी सा येलो मेरा फेवरेट कलर है, तो आज तो मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि yellow is my favourite. Jewellery जैसे हल्दी पे आजकल फ्लावर की ज्वेलरी बनती है वही पहनाई है, बड़ी सुंदर सी है। सो बट सिंपल भी रखा है, गले वले में नहीं पहना है नेक पीस, it's just मांग टीका, इयररिंग्स एंड these.
अब हल्दी का फंक्शन तो रुक गया है, इस सब का मूड खराब हो गया, तो क्या शादी भी नहीं होगी?
एक्चुअली हर्ष और Maitree की जो जोड़ी है ना, वो they are made for each other. तो I am sure कि सूनर और लेटर उनकी शादी होने ही वाली है। मैं उसकी सास बन के रहूँगी। <laughs>
अब होने को तो होनी चाहिए और होगी भी। जब सबको ये पता चलेगा कि नंदनी ने जानबूझकर इस बात का खुलासा किया है, तब देखना Maitree समझ जाएगी नंदनी की चाल को और वो इस शादी के लिए राजी हो जाएगी। मुंबई से प्रिया धवड़े के साथ ABP news report.
ABP news आपको रखे आगे।